पहले जिस Pdf को आप Blogger में रखना चाहते हो उसको आप कोई गूगल ड्राइव ओपन करके अपलोड कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर शेयर या गेट लिंक पे क्लिक कीजिए, ठीक है। तो आप शेयर पे क्लिक कीजिए, गेट लिंक से भी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो गेट लिंक है यहाँ से आपको कॉपी करना नहीं है, ठीक है। Change to anyone with the link इसमें जाना है, ओके, गॉट इट। तो यहाँ पर जाने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, ठीक है। तो वहाँ पर any one with the link इस पर व्यू कीजिए, ठीक है। वहाँ पर कर दीजिए व्यूअर, ठीक है। Any one with the link इस पर कर दीजिए व्यूअर, ठीक है। देन यहाँ पर जो लिंक है ना, इसको anyone link with the link इसको आप कर रख दीजिए और डन कर दीजिए, ठीक है। देन इस फाइल को आप ओपन कीजिए, ठीक है। तो ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा ओपन हो जाएगा। देन यहाँ पर आप थ्री डॉट पे क्लिक कीजिए, ठीक है। देन देन फिर open in a new tab इस पे ओपन इस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने प्रॉपरली ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप एम्बेडेड हेयर, ठीक है, वहाँ पर ओके कर दीजिए। उसके पहले ओके करने से पहले Blogger को ओपन कीजिए और ठीक है, यहाँ पर कुछ नंबर लिख दीजिए, कुछ नंबर या कुछ कुछ भी लिख दीजिए, ओके। सो यहाँ पर जो एच टी एम एल है ना, उस एच टी एम एल को आप कॉपी कर दीजिए। कॉपी करने के बाद आप यहाँ पर जो एडिट का ऑप्शन है वहाँ पर जाकर एच टी एम एल व्यू करके यहाँ पर जो मैंने लिखा है एक्सेप्ट उसको मैं फाउंड करूँगा। ये देखिए यहाँ पर मैं उसको हटाकर वहाँ पर मैं उस एच टी एम एल को पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। उसके बाद आपको शो करूँगा कि हुआ है कि नहीं। तो पहले आपको क्या करना पड़ा, पहले गूगल ड्राइव में अपलोड करना पड़ा, उसके बाद उसका जो व्यूअरशिप है उसको विद द लिंक जो भी देखेगा वो ही देख सकता है, ऐसा करना पड़ेगा। रेस्ट्रिक्ट से रेस्ट्रिक्टेड रहेगा पहले से, उससे करना पड़ेगा anyone can view who has the link, ठीक है। देन वो उसको क्या करना पड़ेगा, उसको जस्ट व्यूअर करना पड़ेगा, not he can not download और यूज़ फॉर अदर पर्पस, ठीक है। वो अगले वाला जो पर्पसेस है उसके लिए यूज़ नहीं कर सकता, सिर्फ वो यूज़ कर सकता है डाउनलोड करने के, सॉरी सिर्फ व्यू करने के लिए, ओके। सो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो मैंने पोस्ट किया था वो आया है कि नहीं, तो मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। हमारे माथा नत करे व्यू मोर, तो ये देखिए यहाँ पर जो Pdf था वो हम लोग देख सकते हैं, ओके। सो ऐसे करना है, बहुत इजी है। Thank you for watching this video.